हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil Education Point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं Political Science का जो Objective, Objective Question है, इसका आज हम लोग बात कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें और वीडियो को लाइक आप ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करें कि भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना। तो भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य 1945 में बना था, इसलिए आपका ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, शिमला समझौते पर भारत के किस प्रधानमंत्री ने हस्ताक्षर किए? तो इसका आंसर होगा इंदिरा गांधी, जो कि पाकिस्तान और भारत के बीच ये शिमला समझौता हुआ था, जिसमें पाकिस्तान की ओर से बेनज़ीर भुट्टो ने और भारत की ओर से इंदिरा गांधी ने हस्ताक्षर किए थे। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी के संस्थापक नेता कौन था? इसका सही आंसर है सी जगजीवन राम, यानी जगजीवन राम जो है कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी के संस्थापक नेता थे। अगला क्वेश्चन, संपूर्ण क्रांति आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो संपूर्ण क्रांति का आंदोलन का नेतृत्व जो है जयप्रकाश नारायण ने किए थे, इसलिए आपका आंसर होगा सी जयप्रकाश नारायण। अगला क्वेश्चन है, Janata party, Jansangh, Congress for democracy और संगठन कांग्रेस अप्रैल 1977 में विलय कर कौन पार्टी बनाए? तो सभी पार्टी मिलकर के, यानी Janata party, Jansangh, Congress for democracy और संगठन का यह जो है 1977 में सभी पार्टी विलय करके जनता पार्टी का निर्माण किया था, इसलिए आपका ऑप्शन होगा बी जनता पार्टी। अगला क्वेश्चन जो है, तेलुगु देशम किस राज्य का क्षेत्रीय दल है? तेलुगु देशम जो है आंध्र प्रदेश का क्षेत्रीय दल है। अगला क्वेश्चन है, सौराष्ट्र किस राज्य का अंग है? तो सौराष्ट्र जो है वह गुजरात का एक अंग है, इसलिए आपका ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन, अकाली आंदोलन काल, अकाली आंदोलनकारियों की मांग क्या थी? तो इसका सही आंसर है पृथक राष्ट्र, यानी अकाली आंदोलनकारी जो हैं अलग राष्ट्र की स्थापना का मांग करते थे, इसलिए आपका सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, मेघा पाटेकर का नाम किस आंदोलन से जुड़ा है? तो मेघा पाटेकर का नाम जो है वह नर्मदा बचाओ आंदोलन से जुड़ा है, इसलिए आपका ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, पहला पिछड़ा आयोग का अध्यक्ष कौन था? यानी सबसे पहले पिछड़ा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर है ए कालेलकर, यानी कालेलकर साहब जो हैं पहला पिछड़ा आयोग का अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ अंठानवे में स्थापित जनता दल का संस्थापक किसे माना जाता है?
तो इसका सही आंसर है सी, बीपी सिंह को। सी ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है, जी सतहत्तर में कौन से देश आते हैं? तो जी सतहत्तर में विकासशील देश आते हैं, इसलिए आपका ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, पहले गुट निरपेक्ष सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो पहले गुट निरपेक्ष सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, इसलिए आपका ऑप्शन बी है नेहरू। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया? किस देश ने नाटो में अमेरिकी नेतृत्व का विरोध किया? तो वह है ब्रिटेन। ये ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस भंग कर लोक स्वराज संघ गठित करने का सुझाव किसने दिया था? तो कांग्रेस भंग करके लोक स्वरा-, स्वराज संघ, संघ गठित करने का सुझाव महात्मा गांधी का था, इसलिए आपका ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, भारत पाकिस्तान के बीच ताशकंद समझौता कब हुआ था? तो भारत पाकिस्तान के बीच ताशकंद, ताशकंद समझौता 1966 में हुआ था। बी ऑप्शन आपका सही है, 1966 में। अगला क्वेश्चन है, ताशकंद समझौते के समय सोवियत संघ का प्रतिनिधित्व कौन नेता कर रहा था? तो ताशकंद समझौते के समय सोवियत संघ का प्रतिनिधित्व कोसिजिन ने किया था, इसलिए आपका ऑप्शन बी सही है, कोसिजिन। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का सबसे बड़ा अंग सुरक्षा परिषद है। आपका ऑप्शन ए सही है, सुरक्षा परिषद। अगला क्वेश्चन है, किस देश के प्रभुत्व से एक ध्रुवीयता, एक ध्रुवीयता कायम हुआ? तो अमेरिका के प्रभुत्व से एक ध्रुवीयता कायम हुआ, इसलिए आपका ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा वर्ष भारत चीन मित्रता के रूप में मनाया गया? कौन सा वर्ष? तो इसका सही आंसर है डी, यानी 2006 में भारत चीन मित्रता के रूप में मनाया गया। अगला क्वेश्चन है, 2014 में भारत चीन संबंध सुधारने की ओर किस भारतीय प्रधानमंत्री ने पहल की? तो देखिए 2014 में जो है माननीय नरेंद्र मोदी उस समय प्रधानमंत्री थे, जो कि अभी भी हैं, उन्होंने ही भारत चीन संबंध सुधारने के लिए पहल किए। बी ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया का कौन सा देश नस्लीय उग्रवाद से पीड़ित है? इसका सही आंसर जो है सी है, श्रीलंका जो है दक्षिण एशिया का नस्ल नस्लीय उग्रवाद से पीड़ित है। अगला क्वेश्चन है, दक्षेश यानी सार्क में कितने देश है? सार्क में जो है आठ देश है, इसलिए आपका ऑप्शन डी सही है, आठ। अगला क्वेश्चन है, किस दक्षिण एशियाई देश में संवैधानिक संकट है? तो नेपाल में जो है संवैधानिक संकट है, डी ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है, सुरक्षा परिषद में कुल अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? तो सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या पाँच है, इसलिए आपका ऑप्शन ए सही है, पाँच। अगला क्वेश्चन है, 2003 में अमेरिका ने किस देश पर हमला किया? तो दो, 2003 में अमेरिका ने इराक पर हमला किया था, इसलिए आपका ऑप्शन बी है। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें जिससे कि वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।